तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और आप सभी का आज का दिन शुभ हो। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम बात करने वाले हैं Green flame DRACO यानी कि EVO M10 के बारे में। तो इस वीडियो के अंदर आपको दोस्तों ट्रेलर से लेके पिक्चर, इमोट से लेके एट्रीब्यूट्स, सारे के सारी जो है इन्फॉर्मेशन EVO M10 के रिगार्डिंग मिल जाएंगी। तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से जरूर देखें। साथ ही दोस्तों कुछ और भी अपडेट हैं जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाले हैं, जिसमें हम M1887 के बारे में भी बात करेंगे, जो कि काफ़ी यहाँ पे इंटरेस्टिंग M1887 की स्किन आने वाली है। तो वीडियो दोस्तों काफ़ी अच्छी होने वाली है। तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी कुछ दिनों के बाद आपको एक न्यू ग्लू वॉल की स्किन देखने को मिलेगी, जहां पे आपको कुछ इस टाइप का जो है एनिमेशन देखने को मिलेगा। तो फ्रीफायर गेम के अंदर दोस्तों पहली बार होगा कि जब किसी ग्लू वॉल की स्किन के अंदर जो है एनिमेशन दिया गया है और जो एनिमेशन है इतना ज़्यादा खतरनाक और ओपी है। तो दोस्तों आपको ग्लू वॉल की स्किन कैसी लगी और इसका जो एनिमेशन है वो आपको कैसा लग रहा है, तो इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों ये लेजेंडरी ग्लू वॉल की स्किन हम इसको बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है इसके अंदर एनिमेशन दिया गया है। तो अभी बहुत सारे भाई लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि ये जो ग्लू वॉल की स्किन है लेजेंडरी है, तो कहीं इसमें कोई एट्रीब्यूट्स तो नहीं है। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इसमें कोई भी एट्रीब्यूट्स नहीं है, बट इसमें यहाँ पे जो है थोड़ा एनिमेशन दिया गया है और इसका जो लुक है थोड़ा खतरनाक बनाया गया है। तो ये पहली स्किन होगी फ्रीफायर गेम के अंदर जो कि लेजेंडरी होगी और जिसमें एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा। तो अभी दोस्तों ये जो स्किन है वो किसी भी सर्वर पे नहीं आई है, कोई भी इवेंट में नहीं आई है। तो जैसे ही किसी सर्वर पे आती है या फिर किसी टाइप के इवेंट में आएगी तो उसके बाद दोस्तों मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। तो अभी ये कुछ दिनों के बाद ही यानी कि एक दो हफ्तों के बाद ही आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी जस्ट वो भी अपडेट आया है। तो अभी हमारा केओ नाइट इवेंट चल रहा है, तो उसके बाद ही कम से कम दो हफ्ते के बाद ही आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अभी आपको कुछ दिनों के बाद M187 की ये वाली जो स्किन है वो भी गेम के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो एक स्किन जो है ऑलरेडी हमारे गेम के अंदर आ चुकी है, जो कि मैंने आपको अभी ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो स्किन है वो हमारे फेथ इवेंट के कोलैबोरेशन की स्किन होने वाली है और ये जो स्किन होगी लेजेंडरी स्किन होगी और इसकी जो वीडियो है वो आ चुकी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा जो इसका लुक है वो काफ़ी ओपी बनाया गया है। तो क्या आप दोस्तों इस स्किन को निकालने वाले हो या फिर नहीं निकालने वाले हो, तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो अभी बात करें दोस्तों एट्रीब्यूट्स की, तो एट्रीब्यूट्स यहाँ पे दूसरे सर्वर की लैंग्वेज में लिखे गए हैं, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो डैनो लिखा गया है, डैनो का मतलब होता है सिंगल डैमेज। तो यहाँ पे सिंगल डैनो दिखाया तो सिंगल डैमेज इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों जो नीचे है उसका मतलब मुझे नहीं पता है, बट दोस्तों यहाँ पे जो स्किन होने वाली है कोलैबोरेशन की स्किन होगी, तो इसके जो एट्रीब्यूट्स होंगे वो काफ़ी ओपी होंगे, क्योंकि यहाँ पे जितने भी कोलैबोरेशन की गन स्किन आती हैं उनके अंदर जो एट्रीब्यूट्स होते हैं वो टॉप लेवल के होते हैं। तो इसके अंदर भी आपको जो है अच्छे एट्रीब्यूट देखने को मिलेंगे और वैसे भी जो है इसके अंदर सिंगल डैमेज तो यहाँ पे दिख ही रहा है। तो अभी दोस्तों इस इवेंट के बारे में मैंने आपको एक पूरी डिटेल से वीडियो बनाई है, तो अगर आपने नहीं देखी तो आप जाके जो है देख सकते हैं। तो अभी दोस्तों बात करते हैं ईवो एम टेन के बारे में। तो दोस्तों जो ईवो एम टेन का ट्रेलर है वो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखा दिया है। तो अभी यहाँ पे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। तो इसका जो हिट इफेक्ट है आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। साथ ही बात करें फायरिंग इफेक्ट, तो फायरिंग इफेक्ट कुछ इस टाइप से है और जो किल इफेक्ट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ब्लू और जो ग्रीन कलर का धुआं जो स्मोक है वो निकल रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा ओपी इसका जो है किल इफेक्ट यहाँ पे बनाया गया है। साथ ही दोस्तों जो इमोट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इमोट भी इसका ओपी है, बट इसका जो इमोट है वो हमारी ब्लू फ्लेम ड्रैको एके से मिलता जुलता है, बट यहाँ पे अंतर इतना है कि इसमें जो कलर है वो ग्रीन है और उसमें जो कलर है वो ब्लू था। बाकी थोड़ा इमोट मिलता जुलता टाइप का मुझे लगा। तो दोस्तों आपको इसका इमोट जो है कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अभी बात करते हैं एट्रीब्यूट्स की। तो जो लेवल वन के अंदर इसके एट्रीब्यूट्स हैं वो है यहाँ पे single damage, single rate of fire और रिलोड स्पीड डबल माइनस। तो डबल रिलोड स्पीड माइनस है लेवल वन के अंदर। और अगर बात करें लेवल फोर या फिर लेवल सेवन की, तो लेवल फोर और लेवल सेवन में जो इसके एट्रीब्यूट्स होंगे वो होंगे यहाँ पे single damage, double rate of fire और रिलोड स्पीड सिंगल माइनस। तो इसका जो रेट ऑफ फायर है वो डबल हो जाता है लेवल फोर में और जो रिलोड स्पीड होती है वो यहाँ पे कम हो जाती है। लेकिन दोस्तों यार यहाँ पे आपको सिंगल डैमेज और जो है रेट ऑफ फायर दोनों चीज़ जो है एक ही स्किन के अंदर देखने को मिल रही हैं। तो मैंने आपको कल की वीडियो में बोला था कि आपको नहीं देखने को मिलेंगी, बट दोस्तों यहाँ पे जो रिलोड स्पीड इसकी जो माइनस की है वो इसका बहुत बड़ा जो है माइनस पॉइंट हो सकता है, क्योंकि reload speed minus short gun के अंदर बहुत ज़्यादा जो है दिक्कत देती है। इस चीज़ को मैंने नोटिस किया है और आपने भी नोटिस किया होगा। तो वैसे जो इसके एट्रीब्यूट्स हैं काफ़ी ओपी हैं, बट अगर रिलोड स्पीड माइनस की जगह कोई और चीज़ जो है माइनस होती तो यहाँ पर आज ज़्यादा अच्छा रहता। तो क्या ख्याल है दोस्तों आपके इसके एट्रीब्यूट्स के बारे में, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो दोस्तों अभी बात कर लेते हैं ईवो एम टेन फोर्टीन की लेवल वाइज लुक्स के बारे में। तो जो लेवल वन के अंदर इसका लुक्स है कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक लग रहा है। और बात करें लेवल टू की, तो लेवल टू में कुछ इस टाइप से है। लेवल थ्री में दोस्तों आप देख सकते हैं इसके जो पंख हैं वो आ जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक यहाँ पे लग रही है। और लेवल फोर के अंदर दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से जो है देखने को मिलेगी, जहाँ पे जो है इसका किल इफेक्ट और जो फायरिंग इफेक्ट है वो ओपन हो जाएगा। और लेवल सिक्स के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी इसका जो साइज़ है वो बड़ा हो जाता है। बट दोस्तों इतने बड़े साइज़ की जो है गन को शॉर्ट रेंज में चलाने में थोड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि इसका जो साइज़ है मुझे थोड़ा ज़्यादा बड़ा लगा हमारी ब्लू फ्लेम ड्रैको एके से। बाकी जो इमोट है वो आपका लेवल सेवन के अंदर खुल जाएगा, तो इमोट भी काफ़ी ठीक ठाक है। बाकी जो हमारा ब्लू फ्लेम ड्रैको एक है उससे मिलता जुलता है। तो अभी दोस्तों यार वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ग्रीन फ्लेम ड्रैको यानी कि ईवो एम टेन फोर्टीन के रिगार्डिंग सारी जो है डिटेल्स इस वीडियो में पता चल गई होंगी। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही अपने दोस्त के साथ भी शेयर करें और जो है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो ये तीन चीज़ दोस्तों आप जरूर से ज़रूर करना। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।